प्रधानमंत्री narendra modi ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आज Azadi Ke Amrit Mahotsav से स्वर्णिम भारत की ओर कार्यक्रम में हिस्सा लिया। इस दौरान उन्होंने लोगों को संबोधित किया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि ब्रह्म कुमारी संस्था के द्वारा Azadi Ke Amrit Mahotsav से स्वर्णिम भारत की ओर कार्यक्रम की शुरुआत हो रही है। इस कार्यक्रम में स्वर्णिम भारत के लिए भी भावना है, साधना भी है, इसमें देश के लिए प्रेरणा भी है। पीएम ने अपने संबोधन में कहा कि हमसे ही राष्ट्र का अस्तित्व है और राष्ट्र से ही हमारा अस्तित्व है। ये भाव, ये बोध नए भारत के निर्माण में हम भारतवासियों की सबसे बड़ी ताकत बन रहा है। आज देश जो कुछ कर रहा है उसमें सबका प्रयास शामिल है। अगली खबर, Azadi Ke Amrit Mahotsav से स्वर्णिम भारत की ओर कार्यक्रम में प्रधानमंत्री मोदी एक बार बेहद असहज नजर आए। दरअसल राजस्थान के मुख्यमंत्री Ashok Gahlot ने पीएम का नाम लेते हुए कहा कि देश में हिंसा और तनाव का माहौल व्याप्त है। सीएम गहलोत ने आगे कहा कि हम चाहते हैं कि देश में भाईचारा, शांति और सद्भाव मजबूत हो और इसकी आवश्यकता भी है। उन्होंने कहा कि देश में तनाव और हिंसा से छुटकारा मिले, ये आपकी, हम सबकी इच्छा है। गहलोत ने कहा कि मैं समझता हूं कि सत्य और अहिंसा के मार्ग पर चलकर ही समाज और देश को आगे बढ़ा सकते हैं, जहां पर शांति और विकास होगा। अगली खबर, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए Congress Party ने अपने उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट जारी की है। इस लिस्ट में इकतालीस उम्मीदवारों के नाम हैं, जिसमें सोलह महिला उम्मीदवार भी शामिल हैं। आपको याद दिला दें कि इससे पहले Congress ने पहली लिस्ट में एक सौ पच्चीस उम्मीदवारों के नाम जारी किए थे। उस लिस्ट में भी पार्टी ने पचास महिलाओं को टिकट दिया था। यूपी में Congress अपनी मुहिम लड़की हूं लड़ सकती हूं को सार्थक करती हुई दिखाई दे रही है। इसके तहत पार्टी की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने ये वादा किया था कि यूपी में चालीस फीसदी महिलाओं को टिकट दिया जाएगा। अगली खबर, Samajwadi Party ने आगरा जिले की फतेहाबाद विधानसभा क्षेत्र से अपना प्रत्याशी घोषित करने के बाद पुनः प्रत्याशी बदलते हुए अशोक बाहुबली अशोक दीक्षित की बेटी रूपाली दीक्षित को चुनावी मैदान में उतारा है। तीन दिन पहले घोषित प्रत्याशी राजेश वर्मा को फिलहाल बदल दिया गया है। बताया जा रहा है कि ऐसा कमजोर ब्राह्मण प्रत्याशी होने का फीडबैक मिलने के बाद किया गया है। चौंतीस वर्षीय रूपाली ने इंग्लैंड से एमबीए किया है। हालांकि पार्टी सूत्रों की माने तो रूपाली का टिकट गोरखपुर से सपा नेता हरिशंकर तिवारी की पैरवी की वजह से फाइनल हुआ है। अगली खबर, पंजाब Congress में लंबे समय से मचा घमासान अभी खत्म हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। मुख्यमंत्री चेहरे को लेकर मचे रार के बीच Congress नेता राहुल गांधी के करीबी निखिल अल्वा ने ट्विटर पर एक पोल शुरू किया है। इसमें उन्होंने मौजूदा मुख्यमंत्री Charanjit Singh Channi के साथ पंजाब Congress प्रमुख Navjot Sidhu, कैंपेन कमेटी के चेयरमैन सुनील जाखड़ का नाम देते हुए पूछा है कि पंजाब में Congress का सीएम फेस कौन होना चाहिए। इसमें चौथा ऑप्शन भी दिया गया है, जिसमें लिखा है कि सीएम चेहरे की कोई जरूरत ही नहीं है। इस ट्विटर पोल में बारह सौ तिरासी लोगों ने शिरकत की। इसमें से अड़सठ दशमलव सात प्रतिशत लोगों ने Charanjit Singh Channi के पक्ष में अपना वोट दिया है। सिद्धू के लिए केवल ग्यारह दशमलव पाँच फीसदी और सुनील कुमार जाखड़ के पक्ष में दस दशमलव चार फीसदी वोट ही पड़े हैं। अगली खबर, Samajwadi Party और Congress को एक और बड़ा झटका लगा है। Samajwadi Party के संरक्षक मुलायम सिंह यादव की छोटी बहू अपर्णा यादव के Bhartiy Janta Party में जाने के बाद अब उनके साढ़ू प्रमोद कुमार गुप्ता ने भी भाजपा का दामन थाम लिया है। प्रमोद औरैया से विधुना विधानसभा सीट से पूर्व विधायक भी हैं। वहीं महिला Congress की प्रदेश उपाध्यक्ष प्रियंका मौर्य ने भी भाजपा ज्वाइन कर ली है। प्रियंका ही Congress की लड़की हूं लड़ सकती हूं पोस्टर का मुख्य चेहरा थी। उन्होंने प्रियंका के सचिव संदीप पर टिकट लेकर पैसे टिकट के लिए पैसे देने का पैसे मांगने का आरोप लगाया था। अगली खबर, भाजपा में शामिल होने के बाद रायबरेली सदर सीट से विधायक अदिति सिंह ने Congress की प्राथमिक सदस्यता से भी इस्तीफा दे दिया है। इसके लिए कल अदिति ने Congress की राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी को अपना इस्तीफा भेजा। आपको बताते चले कि अदिति सिंह Congress Party के टिकट पर 2017 चुनाव में रायबरेली की सदर सीट से विधायक रही हैं और अब वह भाजपा में शामिल हो चुकी हैं। भाजपा की सदस्यता लेते समय उन्होंने खुद को प्रधानमंत्री narendra modi व मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से प्रेरित बताया था। अगली खबर, पड़ोसी देश Pakistan अक्सर अपनी नापाक हरकतों के कारण चर्चा में रहता है। आर्थिक तंगी से जूझ रहा Pakistan अपनी फिजूल खर्ची को लेकर फिर चर्चा में है। दरअसल Pakistan सरकार अटारी बाघा बॉर्डर से महज 28 किलोमीटर दूर रावी नदी के किनारे पर एक मेगा सिटी बसाने का प्लान लेकर आई है। इसे पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान का ड्रीम प्रोजेक्ट बताया जा रहा है। कहा जा रहा है कि ये ग्रीन सिटी होगी जो प्रदूषित हो चुकी रावी नदी को भी बचाने का काम करेगी। हालांकि अब यह प्रोजेक्ट खतरे में पड़ता दिखाई दे रहा है। इसे फिजूल खर्ची बताते हुए पाकिस्तानी जनता ने इसका विरोध शुरू कर दिया है। आपको ये भी बता दें कि लाहौर हाईकोर्ट पिछले साल ही इसे रोकने का आदेश दे चुका है। अगली खबर, एयर इंडिया ने अमेरिका के लिए अपनी उड़ानों में कटौती कर दी है। उसने ऐसा 19 जनवरी से अमेरिका में लॉन्च हुई 5G सेवाओं को देखते हुए किया है। कई अमेरिकी एयरलाइंस पहले से ही एयरलाइंस पर असर पड़ने की बात कहते हुए 5G की लॉन्चिंग को टालने की अपील कर रही थी। अमेरिका में वेरिजोन और AT&T ने 19 जनवरी को 5G लॉन्च कर दिया है, लेकिन एविएशन कंपनियों के विरोध को देखते हुए एयरपोर्ट के आसपास 5G सेवाओं की लॉन्चिंग को फिलहाल टाल दिया गया है। एयरपोर्ट के आसपास हाई स्पीड 5G नेटवर्क की लॉन्चिंग टाले जाने के बाद आज से air India Japan, air India Japan की एयरलाइंस और दुबई की एमिरेट्स समेत कई कंपनियां अपनी उड़ानों को दोबारा शुरू कर रही हैं। इन कंपनियों ने बुधवार को 5G लॉन्चिंग को देखते हुए अमेरिका के लिए अपनी कई फ्लाइट्स रद्द कर दी थी। अगली खबर, भारत और चीन के बीच लद्दाख स्थित एलएसी पर तनाव जारी है। इस बीच चीन ने भारत से लगती बाकी सीमाओं पर भी अपनी नापाक हरकतें जारी रखी हैं। चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए ने अरुणाचल प्रदेश के सियांग जिले में 17 साल के एक लड़के को किडनैप कर लिया। राज्य के सांसद तपीर गाओ ने बुधवार को इसकी जानकारी दी। सांसद गाओ ने ट्वीट कर बताया कि मिराम का एक दोस्त जॉनी याइंग चीनी सैनिकों के पास से भागने में कामयाब रहा है। याइंग ने भागने के बाद स्थानीय अधिकारियों को इसकी जानकारी दी। सांसद गाओ ने इस मामले की जानकारी गृह राज्य मंत्री एन प्रामाणिक को दी है। इसके साथ ही उन्होंने भारत सरकार की सभी एजेंसियों से मिराम की रिहाई के लिए जरूरी कदम उठाने का अनुरोध भी किया है। अगली खबर, सुप्रीम कोर्ट ने नीट पीजी एडमिशन में ओबीसी आरक्षण की अनुमति देने के कारण बताते हुए अपना फैसला जारी किया है। शीर्ष अदालत ने ईडब्ल्यूएस आरक्षण पर रोक क्यों नहीं लगाई गई, इसका कारण भी अपने फैसले में बताया है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि नीट पीजी और यूजी प्रवेश के लिए ऑल इंडिया कोटे में ओबीसी आरक्षण मान्य है। अनुच्छेद पंद्रह चार और पंद्रह पाँच हर देशवासी को मौलिक समानता देते हैं। प्रतियोगी परीक्षाएं उत्कृष्टता व्यक्तियों की क्षमताओं को नहीं दर्शाती हैं। ऐसे में कुछ वर्गों को मिलने वाले सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक लाभ प्रतिबिंबित नहीं किया जा सकता है। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने यह भी स्पष्ट किया है कि पहले के फैसलों में यूजी और पीजी एडमिशन में आरक्षण पर रोक नहीं लगाई गई है। अगली खबर, भारत ने गुरुवार को सुपरसोनिक ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल के नए संस्करण का सफल परीक्षण किया। ओडिशा के बालासोर तट के इस मिसाइल को दागा गया था। रक्षा सूत्रों ने बताया कि इस ब्रह्मोस मिसाइल में नई प्रौद्योगिकियों का इस्तेमाल किया गया है और आज किए गए परीक्षण में ये पूरी तरीके से कामयाब रही है। अगली खबर, देश में बुधवार को कोरोना के तीन दशमलव एक सात लाख नए केस मिले हैं। इस दौरान दो दशमलव दो तीन लाख लोग ठीक भी हुए, जबकि चार सौ इक्यानवे लोगों की मौत हुई। वहीं पिछले दिन के मुकाबले नए संक्रमितों में चौंतीस हजार पाँच सौ बासठ की बढ़ोतरी देखने को मिली है। आपको बता दें कि आठ महीने बाद देश में नए संक्रमितों का आंकड़ा तीन लाख के पार पहुंचा है। दूसरी लहर में केस घटने के दौरान पंद्रह मई को तीन दशमलव एक एक लाख केस मिले थे। फिलहाल देश में उन्नीस दशमलव दो चार लाख एक्टिव केस हैं। देश में पहली बार दो लाख से ज़्यादा मरीज ठीक भी हुए हैं।